जो आपको आपको पता होगा है तो इसके बाद में क्लास स्टार्ट करेंगे तो दिवाली बच्चों हम रामचंद्र जी जब वनवास गये थे सीधा मया और लक्षमन जी के सांथ तो उनके वापस जब वो अपने आयोद्य हमें वापस आ रहे थे तो उसके खुशी में लोगों ने खुशी जटाने के लिए और उनका स्वागत करने के लिए दीप जलागी उनका स्वागत किया था ठीक है तो आमावश्या को मनाई जाती है दिवाली तो काफी अंधिरा होत रस्ते में और अयोद्य हवासियों ने अपने खुशी विव्यक्त की दिया जलाकर उनके स्वागत करने के लिए इसलिए दिवाली इरकात यहार मनाते हैं तो सभी आप लोग हमेशा एसी जो है दिवाली इरकात यहार मनाते रहें ठीक है तो आप आज का टॉपिक जो है स्टार्ट करते हैं क्लास ठीक है तो लुक एड़ गोर्ड तो कल मैंने आपको बच्चे समझाए था सब्ट्रेक रहें चैक्यों अंसर आज मैं आपको सिंप्लि ठीक है तो यहां पर देखिए मैं इसको आपको करके दिखाते हूं पहले हम स्टेप वन करेंगे ठीक है स्टेप वन यानि पहला स्टेप हमें क्या करना होता है जैसा कि कोश्चिन में गीवन है तो डिजित आपको एड़ करनी है और जो माइनस यहां माइनस का साइन है इसक तो हमेंसे एड़ करना है तो यह मैं आप एड़ कर रही हूं यह तो मेरा अंसर आया 11,16,867 step 2 में हम क्या करेंगे इस आंसर को जो यहां पर आंसर आया इस आंसर को यहां पर लिखेंगे 11,16,867 बोलाइन और आप दोनों को एड़ कीजे फिर लेस कीजे तो एड़ तो हमने कर लिया मैं एक पास आंसर यह आया आया अब मैं इसको लेस कर रही हूं तो बंस प्लेस के नीचे लिखना शुरू कर रही हूं मैं प्लेस का बहुत ज्यान रखिए बच्चो अगर आप इस साइड से साइड से ही लिखना ठीक है और आप यहां से लिखेंगे तो इस साइड से शुरू करेंगे इंगे ओके इसणों हो वाँ से डियाना था सॉरी यहान पे सेवन था तो ठीक है 77 लीचे 4 5 2 1 1 लैस करना हमें तो अंसर में इसको लैस करूँ यह हमारा लैस कर जाया तो यह इसका अंसर यह सिंप्लिफाई के कुश्चन है है ना बहुत सिंपल तो कर मिलेंगे हमें एक न्यू टॉपिक के साथ तो सर्वी बच्चे दूंधाम से दिवाली मनाएए ठीक है और अपने इसको रिलेटिव में मेरा वीडियो जो है चैनल का लिंक शेयर जोर कीजिए ओके थैंक्यू थैंक्स फॉर वाचिंग हैपी निवाली चुर्च बाइए